नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। यहां आप सभी के साथ बात करने वाला हूं Tata Group के स्टॉक्स के बारे में। Tata Group के स्टॉक्स की बात की जाए तो बीते हफ्ते में ये जो मंडे टू फ्राइडे अभी अभी निकला है हमारे लिए, यहां करेक्शन हुई है और इन्वेस्टर्स ने अच्छा खासा पैसा भी अपना टूटते हुए देखा है across all the stocks. But Tata Group specially एक दिग्गज ग्रुप है, बड़ा ग्रुप है, लार्ज कैप है और वहां करेक्शन हुई है। सबसे पहले यहाँ पे एक ऐसे स्टॉक के बारे में बात करना चाहूंगा जिसमें बीते तीन चार ट्रेडिंग सेशन से लोअर सर्किट लग रहा है और प्रॉब्लम में आ रहे हैं इन्वेस्टर्स। उसका नाम है टाटा इन्वेस्टमेंट कॉर्पोरेशन। देखिए, अगर आप लोगों ने इस स्टॉक में खरीदारी करी है और आप लॉस में हो तो टाटा इन्वेस्टमेंट की गलती नहीं है, गलती है आपकी, क्योंकि आपने इस स्टॉक को कौन से भाव पे लिया है जो आप लॉस में आ गए हो, सबसे बड़ा सवाल। क्योंकि ये मत देखो ना दस हजार रुपए का हाई लगाया है, साढ़े सात हजार खड़ा है। आप ये देखो कि स्टॉक दो हजार रुपए से चला है और साढ़े सात हजार खड़ा है, तीन गुना से ज्यादा अभी भी चार गुना रिटर्न दे रहा है यार एक साल में, और आप लॉस में हो और कंपनी को खराब बता रहे हो, बिल्कुल गलत भाई साहब, आपकी प्रॉब्लम है फिर तो। क्योंकि ये शेयर मैंने आप सभी के साथ दस हजार, नौ हजार, आठ हजार, सात हजार हर लेवल पे बोले लेने लायक नहीं है। वो सर्किट टू सर्किट ऊपर जा रहा है, आप खरीदने की लगे पड़े हो होड़ में। अब खरीद गया वो गलती से, अब लोअर सर्किट लग रहा है, अब आप बेच नहीं पा रहे। स्टॉक के वैल्यूएशन टर्म्स पे देखो तो पांच साल दस साल के हाईएस्ट वैल्यूएशन पे स्टॉक ट्रेड कर रहा है, हाईएस्ट पीई पे, मतलब कभी गया ही नहीं है स्टॉक जो चालीस पचास के पीई के ऊपर, वो एक सौ सोलह के पीई पे करंटली ट्रेड कर रहा है। तो वैल्यूएशन नाम की एक चीज है जो आप जब तक नहीं समझोगे ऐसे ही फंसते रहोगे। वो आपको खुद को समझाना होगा, आप ग्रीड करते रहो मार्केट में ना। एक बात हमेशा याद रखना, ट्रेडर पैसा बनाता है प्राइस फॉलो करके और इन्वेस्टर पैसा फॉलो, पैसा बनाता है कॉन्ट्रा प्ले करके। ट्रेडर अगर ऊपर जा रहा है ऊपर लेगा तो पैसा बना लेगा, अगर कहेगा ऊपर जा रहा है बेचूंगा मैं तो हमेशा कुचल दिया जाएगा वो, क्योंकि आपको बाजार को फॉलो करना है। अगर कोई आपके बस की नहीं है बाजार को नीचे या ऊपर करना, जो ऊपर लेके जा रहा है आप उसके पीछे लग जाओ, फॉलो करो, पीछे पीछे चलो। वहीं जब आप बात करते हो इन्वेस्टमेंट की तो आपको वैल्यू को इन्वेस्टमेंट मतलब वैल्यू को इंपॉर्टेंस देनी है। ये भाव सही नहीं है, ऊपर जा रहा है जाने दो, मैं नहीं लूंगा। ये भाव अच्छा है, नीचे जा रहा है पर मैं लूंगा। ये आपका होना चाहिए व्यू, ठीक है। अभी <clears throat> अगले स्टॉक की तरफ बढ़ते हैं आगे, Tata Power. इसमें भी करेक्शन हो गई है बट यहां कोई इशू है नहीं, निश्चिंत होकर बने रहिए, कोई दिक्कत नहीं है। तीन सौ अस्सी रुपए पे आ गया है, कंसोलिडेशन चल रहा है। मैंने आपसे पहले कहा था तीन सौ सत्तर पे चार सौ बारह बाईस के हाई लगे, अभी दोबारा तीन सौ अस्सी मिल रहा है, आप दोबारा इन्वेस्ट कर सकते हैं। Tata Power हर सेगमेंट में लीड कर रहा है इस समय और फाइनेंशियल्स बहुत स्ट्रांग हो रहे हैं, वैल्यूएशन टर्म्स पे सस्ता है, जो आउटलुक है ईवी का वो काफी स्ट्रांग है, गवर्नमेंट फुल्ली फोकस्ड है, और चाहे टेस्ला आ जाए या एक और ईवी बनाने वाला कोई आ जाए भारत में, इनको फर्क नहीं पड़ना, क्योंकि ये तो चार्जिंग स्टेशन लगा रहे हैं जिसमें हर किसी को जरूरत पड़नी है, तो इनके लिए तो मार्केट काफी बड़ा है। तो Tata Power मेरे को लगता है क्वालिटी स्टॉक है, आप होल्ड कीजिए और यहाँ पे दोबारा एवरेज करना शुरू कर सकते हो आप। नेक्स्ट Tata Motors में भी ऊपर हजार के लेवल देख चुके हो आप, हजार साठ पैंसठ के, और अभी स्टॉक नौ सौ पैंतालीस आ गया है। देखिए भाव के हिसाब से अब अच्छा हो गया है, लेकिन यहाँ एक प्रॉब्लम चल रही है, वो प्रॉब्लम है कि टेस्ला भारत में आने की तैयारी में है, जिसकी वजह से कंपटीशन बढ़ सकता है। बट जो भी हो यार, Tata Group पे भरोसा रखो, ये, ये भाव अच्छा हो गया है। इसके भी फाइनेंशियल वैल्यूएशन देखो तो बहुत सस्ते हो गए हैं अभी दोबारा से एक बार 945 है, 920, 900 रुपए करीब बड़ा स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, आप यहाँ पे इसको एवरेज करना शुरू कर सकते हो। इनकेस 880 ब्रेक होगा तब कहीं जाके थोड़ा डिस्टर्बेंस आएगी, बट मेरे को लगता है वो ट्रेडर्स के लिए या इन्वेस्टर के लिए तो और गोल्डन अपॉर्चुनिटी क्रिएट होती जाएगी, क्योंकि डिमांड आउटलुक बहुत स्ट्रॉन्ग दिख रहा है टाटा से, Tata Motors से स्पेशली। नेक्स्ट आपके लिए बात करें टाटा एलेक्साई, जो मेरे को अच्छा लग रहा है खरीदारी के लिए। ये मैंने अभी चौहत्तर सौ रुपए पे डिस्कस किया था, आज तो सतहत्तर सौ रुपए पे बंद हुआ है स्टॉक। ये स्टॉक में ना कंसोलिडेशन चल रहा है बड़ा वाला, मेरे को लगता है जैसे ही कुछ बड़ा ब्रेकआउट आएगा या IT में या इसके कंसोलिडेशन में, तो फिर यहाँ बढ़िया पैसा बनने की उम्मीद है। 60 के पीई पे मिल रहा है, मिड कैप IT company है, दिग्गज है, एआई में भी काम कर रही है, ईवी के लिए भी काम कर रही है, टेक्नोलॉजी बनाने का, लेकिन मतलब बहुत ही सुपर कंपनी है टाटा एलेक्साई। यहाँ आप फोकस कर सकते हो कंसोलिडेशन में, आप इसको अगर आप एक्यूमुलेट करते हो, उठाते हो, व्यू रखते हो दो साल का, तो ये आपको डेफिनेटली एक अच्छे रिटर्न प्रोफाइल यहाँ से क्रिएट करके देगी, सेफ्टी भी अच्छी रहती है यहाँ पे। नेक्स्ट आप सभी के लिए बात करें तो टाटा कंज्यूमर, टाटा कंज्यूमर की बात करी जाए तो स्टॉक बारह सौ बारह रुपए पे आके बंद हुआ है और ये तो फ्रेश हाइस पे ही है, इसमें तो कोई दिक्कत I think है ही नहीं किसी इन्वेस्टर को भी। एफएमसीजी अच्छा कर ही रहा है, कोलपाल देखो क्या कर रहा है यार, मतलब कॉलगेट तो सत्ताईस सौ रुपए का हो गया यार, वन साइडेड दौड़े जा रहा है, बाजार से कुछ फर्क ही नहीं पड़ रहा उसे। जितना समय उसने कंसोलिडेट करा करा, लेकिन जब चला तो बड़ा लंबा चल रहा है वो। तो मेरे को लगता है हिंदुस्तान यूनिलीवर का भी ऐसा समय आने वाले समय में कभी तो आएगा ही, क्योंकि वो भी बहुत समय से परेशान कर रहा है, चलेगा तो बड़ा चलेगा। बट अभी क-, टाटा कंज्यूमर की बात करें, सपोर्ट लेवल बताऊंगा 1130 का है, जिसके पास है इसी के स्टॉप लॉस से होल्ड करें। फ्रेश एंट्री के लिए आप अपना देख लो, बट मेरे को नहीं लगता अभी लेना चाहिए, अवॉइड करें, वो बेटर रहेगा। नेक्स्ट आपका स्टॉक है टाटा स्टील, जिसको लेकर काफी कमेंट्स हैं। मेटल्स को लेकर बहुत ज्यादा प्रॉब्लम्स चल रही हैं और मैं कभी कवर भी नहीं करता मेटल को, इसलिए नहीं करता हूँ क्योंकि कमोडिटी प्ले है और लार्ज लेवल पे होता है इसका प्राइसेस, कभी चाइना कभी कहीं कभी कहीं कुछ ना कुछ फैक्टर आते रहते हैं जिनको स्टडी करना बहुत मुश्किल है, ट्रैक करना मुश्किल है एक्चुअली में, स्टडी करना नहीं। तो इसलिए मैं मेटल्स पे ज़्यादा फोकस नहीं करता हूँ। मेटल्स में लॉन्ग टर्म के लिए स्टील सेगमेंट में जेएसडब्ल्यू स्टील हमेशा का आउट परफॉर्म रहा है तो वो अच्छा लगता है। ओवरऑल मेटल में हिंडाल्को, जिस एल्यूमिनियम की डिमांड ज़्यादा दिखती है मेरे को, और लास्टली हिंदुस्तान कॉपर, ये कुछ अच्छे स्टॉक्स लगते हैं। तो ये मेरी तरफ से आपके लिए एक अपडेटेड वीडियो थी, होप आपको सारी चीज़ें समझ में आई होंगी। Thank you so much for watching this video, have a great day guys.